भूबी के स्टाइड में डिफोर्स्टेशन और पॉलिशन इंजिस्टी को दिखाया जाता है जिसके बज़े से पाने के अंदर रहने वाले एक को एनिमल डिस्टॉय हो रहे थे उसे तरफ एक एक्सोर्टिक म्यूजियम को दिखाया जाता है जहांपा कुछ बच्चे आई फिर वो अपने बंदे कुट्टे को ब्लैक पैंथर टाइगर कहता है बच्चे उस घर के मालक को बोलते हैं कि यह तो एक कुट्टा है सभी बच्चे यह सब देखका गुसा हो जाते हैं और अपना पैसा उसे मांगने लगते हैं तब वह आदमी उन बच्चों को एक कमरे मे जाने को बोलता बच्चे जैसे ही उस कमरे में जाते हैं वह आदमी बाटम में से मरमेट बनका निकलता जिससे मानने लगते हैं उसके बाद हमें कुछ अमीर आदमियों को दिखाया जाता जो ग्रीन आईलेंड को खरीने आए थे उस आईलेंड को एक बड़ा बिजनिसमें जिसका नाम लुई होता है उसे 280 करूर में खरीद लेता और इस आईलेंड की खरीदने की खुशी में एक बड़ी पार्टी देता जिसमें कुछ करीबी दोस्त आते हैं हम एक सुपरमेन को देखते हैं जिसका नाम टेन होता टेन लुई से बोलता है तुमने ग्रीन आईलें पर कोई कंसेक्टन का काम नहीं कर सकते हैं क्योंकि बहां पर बहुत सारी डॉल फेस है लुई गवर्नमेंट के साइटिपिकट को दिखाता तब टेन बहां से नाराज होकर चला जाता लुई और लोरेंड अपनी पार्टी इंचॉय कर रहे तो उसी वक्त बहां पर एक लड को तंदूरी चीकन बहुत पसंद है इसलिए सेण व्राश्ती में तंदूरी चीकन खाती हो जिए अपने स्केटिंग बोर्ट से घर पहुशती है दरसल सेन एक मर्मिट ऑपने प्रेंड के साथ ग्रीन आईलंड में टूट्ट हुय है शिफ में रहती है इन मर्मिट के बीच एक अक्टूपस भी रहता है款 साह होता है अक्टूपस चाहता है सेन लुई को अफने प्यार में फसा कर यहां पर लाइग है। जिससे हम लुई को मार पैंज इसलिए एक्टूपस सोनieso लुई की पार्टी में बेढ़ाता है। और उन्होंने चैन को इंसानों की दुनिया में जाने के लिए ट्रेंड की आता है ता दरसल लूई की कमपनी ने ग्रीन आइलेंड पर चारों तरफ सुनाई लगाई हुई ती जिससे सुना केमिकल इतना पावर कुल होता है कि अगर उसके पास कोई मसली जाये तो वो मर जाती है इसलिए अक्टोपस और सभी दोस्त मिलकर लूई को मानना चाहते हैं क्योंकि सुना केमिकल के बज़े से एक सिप में फसकर रहे गए हैं इसके बाद अक्टोपस और सभी मिर्मिट लूई के फोन का दियार करने लगते हैं जब लूई लूरंस से बात करता है तो लूरंस बात को सुन्का होगाते हैं और उसको मनना के लिए एक अ कमरे में जाकर छेप जाते हैlor लूई सेन को लेने अंदर आए तो उसके ओपर अटाकर करके उसे मार देंगे इसके बाद लूई के बोडिकार्ट सेन को अपने साथ ले जाताए یہ सब देखकर उप्टोपस सेन को एक लुई के बॉल स्टिक से सेन को लग जाती है, सेन बेऊस हो जाती है, जब सेन को उस आता है, लुई उससे पूछता है, तुम या क्यों आई हो, सेन बोलती है, आप नहीं मुझे फोन करके बुलाया था, लुई कहता है, मैंने तो ऐसे ही कॉल गिया था, फिर लुई उसे पैस लूई बोलता है मैं यहां कैसे खाऊ हूँ यह तो होटल नहीं है लेकिन थोड़ी देर बाद सैन के कहने पर लूई के इस चिकन खाने लगता है फिर लूई सैन को ब्लैंक चैंक देता है और बोलता है जितना पैसा चाहिए वो भर लेना पर सैन चैंक को आग में फेक कर जला देती है देखकर लूई उसके पास आ जाता और बोलता है तुम्हें आखे कर क्या चाहिए सैन अपने प्यार का इजार करती है लूई सैन को छोड़ने के लिए उसके घर जाता है सैन लूई से को बोलती है अगर तुमारे पास लाइफ का एक मिनिट बचा हो तो तुम क्या क चाहूंगा क्यूंकि मैं तुमसे प्यार करने लगा हूं यह सुनका सेयन अपने रूम में चली जाते एह बोलती है तुम्हें अपने घर जाना शाहिए ब्लबी को घर के अंदर लेकर आती तो ऑक्टो पस इसे मार देता, दोफ सैन 서로 को अपने घर लेकर आता है, यहांपा ऑक्टो पस को बनकर आ जाता है, ie last sentence मोलती यह कॉण ए बोलती के मेरे अंकल हैँ , अक्टबश अपने अधिकल्स को अपने हाथ में लिए होता है दिए लुई बोझो कि सबी के तक का कर गाने लगता है फिर अक्टबश अंत अक्टबश यत्ता उलकवादि के अवबादि में करता है लुए से बोलते हैं तुम कितने लाड़कियों के साथ गूमते है और हमें मिले, एक ही दिन हुआ, लूइ से कहता है, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता, सेन ये सब सुनका खड़ी हो जाती हो, और बताती कि मैं तुम्हें मानने आई हूँ, लेकिन लूइ उसकी बात पर बिश्वास नहीं करता, सेन को किस्क करने लगता, तब बापा लोर्रेंस आ जाती है, शैयन उसको देखकर चली जाती है, लोर्रेंस लुई को रोकती है, शैयन के पीछे जाने से लेकिन लुई उसकी बात नहीं सुनता और शैयन के घर चला जाता, वहाँ सैयन अपने असरी रूप में होते है यह सब देखकर लुई डर जाता और वहाँ से भागने लगता है लेकिन ओक्टोपस और बागी के लोग लुई को पकड़ लेते हैं। ओक्टोपस लुई को बोलता है तुमारे सुना केमिकल के कारण हमारे कईंसाथी घायल होकर मर गए। आक्टोपस अपने टेंटिकल्स से लूई के गले को कसकर पकड़ लेता इससे लूई सांस नहीं ले पाता तब ही सेन आक्टोपस के टेंटिकल्स को काट देती है और लूई को भागा देती है फिर आक्टोपस सेन से बोलता ही है मत बोलना ही तुम लूई से प्यार करने लगी योसेन कोई जवाब नहीं देती और रोने लगती है उस गत लुए उन मरमेड के बारे में पुलिस को बतााथा, लेकर पुलिस उसकी बातों पर बिजवास नहीं करती और घसने लगती है, फिर लुए सुनार कैमिकल को अपने ऊपर फेस करता हुट फिर उसे पता चल जाता है कि सुनार बहुत जाता खतरनाक है सुनार को लॉरेंस के साथ मिलकर उसको बंद करवा देता है फिर लूई लॉरेंस को उन मरमिट के बारे में बताता है लॉरेंस लूई की बात सुनका बहुत खुश हो जाती है लुई को पता नहीं रहता है कि लॉरेंस मरमेट को खोजने का काम कर रही है और उसे पता चल जाता है कि ग्रिन आइलेंड में एक टूटो हुए सिप में बहुत सारी मरमेट है लॉरेंस तुरंती अपने टीम के साथ मरमेट को पकड़ने जाती है जो लॉरंस के आदमी उसको मारका ब्योस कर देती है अक्टिपस और सारी मरमेठ अपने हॉल्स हिल से चले जातीत तभी लॉरंस के बोड़ुगार सेन की उपर तीज से हमला कर देते है Ooh लोरंस के पोठीत कर भागती है सेन को बचाने के लिए भागता तक लूरेंस लूई के उपर तीर मार देती है तब भी लूई सेन को गिरने नहीं देता क्योंकि वो अगर सेन को नीजे छोड़ेगा तो लूरेंस के आदि में उसे मार देंगे लुई सेन को ले जागर ओस्या समंदूर में फेक देता इससे सेन बच जाती फिर सेन चेंज होता हमें लुई को एक ओस्या के किनारे एक घर में दिखाया जाता जहां पर एक लड़का लुई का इंटर्वियू ले रहाता लूई इसको मरमेर्स के बारे में कुछ भी नहीं बताता तब भी बहाँ पर लूई की वाइप से इना आती है इस से हमें पता चलता है लूई भी ओसियन के नारे से इन के साथ रहता है और यह मुवी यहीं पर खत्म हो जाती है